गुड मॉर्निंग बच्चों, मैं मिसेस Pooja Singh. आप लोगों ने कमेंट बॉक्स में डाला था कि आप लोगों को थर्ड क्वेश्चन समझ में नहीं आ रहा है, क्लियर नहीं हो रहा है, इसलिए मैं एक बार फिर से ये वीडियो बना रही हूँ। आप लोग ध्यान से देखिएगा। सिक्स सेवेंथ एट सभी बच्चों के लिए है ये। Sanskrit का व्याकरण का पार्ट है धातु रूप और उसके लकार। जो मैंने वीडियोस अपने दिए थे उसे ध्यान से फिर से देखिए। उसमें पहला क्वेश्चन है धातु रूप की परिभाषा लिखनी है और उनके प्रकारों को बताना है। पठ धातु के सभी रूपों को लिखना है और उसे याद करना है। और तीसरा क्वेश्चन जो ज़्यादातर बच्चों को समझ में नहीं आया था उसमें है पठ धातु के ही आधार पर नीचे लिखे हुए चारों धातु, गम धातु, लिख धातु, दृश्य धातु और वद धातु के सभी रूपों को अपनी कॉपी पे लिखना है और लिख करके साफ-साफ लिखना है और उसको याद भी करना है। बेटा सिर्फ यही तीन क्वेश्चन मैंने दिए हैं और इसको आपको अपनी किसी भी कॉपी में करना है, नई कॉपी लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। Thank you बच्चों।